नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं CNN News तो चले शुरुआ करते हैं आज की प्रिमो खबर से भगी रत राजा ने बड़े प्रयतनों से गंगा मैया को स्वर्ग से धर्ती पर मानव कल्यान के तू लाएं जिसको प्रत्यक्षि शिव जी ने अपनी जताओं में स्थान दिया है इसलिए यह यह शिव गंगा बन गई यह जीवन दाइनी है और शिव ने हमालया में गंगा म का बड़ा सपना देख कर शिव गंगा प्राइविट लिमिटेड नाम से एक कंपनी रजिस्टर की है जो गंगा की तरह धीरे-धीरे संपून विश्व में फैल कर विश्व व्यापक बनेगी और संपून विश्व का कल्यान करने के लिए मां गंगा की तरह वर्दान साबि अजिव जा रही है अरह बड़ा सपना देख कर शिव गंगा प्राइविट लिमिटेड नाम से कंपनी रजिटर के है जो गंगा की तरह धीरे-धीरे संपून विश्व में फैल कर विश्व वैपत पनेगी और संपून विश्व का कल्यान करने की मां गंगा की तरह वर्दा सब्सक्राइब करने की तरह विश्वास है शिव जी का वर्दास्त और माद अल्दा का वर्दान इसलिए यह कंपनी शुकुप का नाम से पैचानी जा रही है हर हर बोली और हर गंगे गंगा जिसे बहुत ही पवित्र नदी माना जाता है कहा जाता है मात्र गंगा स्नान से हमारे सारे पाप धुल जाते हैं इसलिए मनुष्य अपने जीवन में एक बार गंगा स्नान जरूर करता है शास्त्रों में भी गंगा को देव नदी कहा गया है पुरानों में गंगा की उत्पती के बारे में अनेक मान्यताएं भी प्रसिद हैं एक मान्यता के अनुसार ब्रह्मा जी के कमंडल का जल गंगा नामक युबती के रूप में प्रकत हुआ था एक अन्यक अथा के अनुसार ब्रह्मा जी ने विश्णु जी के चर्णों को आदर सहित धोया और उस चल को अपने कमंडल में एकत्रत कर लिया तीसरी मान्यता के अनुसार गंगा परवतों के राजा हिमवान और उनकी पत्नी मैना की पुत्री है इस प्रकार गंगा जी देवी पारवती की बहन भी है प्रतियक मान्यता में ये आवश्य आता है कि गंगा जी का पालन पोशन स्वर्ग में ब्रह्मा जी के संग्षन में हुआ इस नदी को प्रत्वी पर लाने का का महाराज भागीरत ने किया था इसे भगवान शिव अपने सिर पर धारन किये हुए है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे श्री हरी के चर्णों से गंगा शिव जी की जटाओं में क्यूं और कैसे विराजमान हु इतना पवित्र होता है जो भी इसे ग्रहन कर लेता है उसके सारे पाप धुल जाते हैं गंगा माता को प्रत्वी पर लाने हे तुव भागीरत ने कठोर तपस्या आरंब कर दी उनकी कठोर तबस्या देखकर गंगा मा प्रसन हुई और भागिरत के सक्षम प्रगत हुई लेकिन उन्होंने पृत्वी पर आने से पहले भागिरत को सावधान किया कि मैं जब स्वर्ग से पृत्वी पर आऊंगी तो पृत्वी से मेरा वेग सहन नहीं होगा मेरे तेज बहाव से सारी धर्ती नश्ट हो जाएगी और मैं रसातल में चली जाऊंगी गंगा को ये अभिमान था कि कोई उनका वेग सहन नहीं कर सकता ये सुनकर भागिरत सोच में पढ़ गए लेकिन वो जानते थे महादेव उनकी मदद अवश्य करेंगे तब उन्होंने भोले नात की उपासना शुरू कर दी संसार के दुखों को हरने वाले शिव शम्भू उनकी उपासना से प्रसन हो गए और भागिरत से वर मांगने को कहा भागिरत ने अपना सब मनोरत उनसे कह दिया शिव जी ने भागिरत को तथास्तु गह उनकी प्राथना सविकार की गंगा जैसे ही स्वर्ग से प्रत्वी पर उतरने लगी गंगा का गर्व दूर करने के लिए शिव ने उन्हें जटाओं में क्याद कर लिया वे छट पटाने लगी और शिव से माफी मागी तब शिव ने उन्हें जटा से एक छोटे से पोखर में छोड़ दिया जहां से गंगा साथ धराओं में प्रवाहित हुई खबरों में आप तर के लिए वस्तना ही मिलते हैं फिर ऐसी ही किसी प्रमोखबर के साथ तब तर के लिए नमस्कार और देखते रहें CNN News